हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं स्वागत करता हूँ हमारे अगले लेक्चर में जो अभी है सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics पर। इससे पहले जो हम पढ़ चुके हैं वो thermodynamics के बेसिक्स पढ़ चुके हैं, thermodynamics का first first law of thermodynamics पढ़ चुके हैं। इसके अलावा स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशंस के एप्लीकेशंस पढ़ चुके हैं, जो कि आप मेरे पिछले लेक्चर्स में, पिछले वीडियोज़ में देख सकते हैं जाकर। पिछले सभी टॉपिक्स को समझने के बाद अब बात करते हैं हम सेकेंड लॉ ऑफ thermodynamics की। इस आज के लेक्चर में जो हम बात करेंगे वो करेंगे कि सबसे पहले सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, आ, दूसरी बात फिर Heat engine क्या होता है एक, फिर Heat engine से ही रिलेटेड एक, एक kelvin -planck statement होता है वो पढ़ेंगे, और रेफ्रिजरेटर एंड पंप पढ़ेंगे। उम्मीद है आज तक हम सिर्फ यही कवर करेंगे क्योंकि इतने में ही हमारा लेक्चर काफ़ी लंबा हो जाएगा। बाकी अगर समय बचा तो हम बाकी के topics Clausius statement, PPM, first second kind and equivalence of Kelvin Planck statement and Clausius statement भी पढ़ेंगे। तो बिना देरी किए दोस्तों आज का लेक्चर हम शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन से, जो कि सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics का है। सबसे पहले हमारे दिमाग में क्वेश्चन उठता है दोस्तों, सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics की हमको क्या ज़रूरत है? सिर्फ फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics से ही हम अपनी ज़रूरतें पूरी क्यों नहीं कर सकते हैं? फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics क्या था कि energy can neither be created nor be destroyed, मतलब energy can only be converted from one form of energy to another form of energy. ये था हमारा फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics. मतलब सिंपली अगर मैं कहूँ, जो कि याद करने वाला टर्म होता है कि D Q is equal to D U plus D W, मतलब टोटल जो एनर्जी, टोटल जो हीट चेंज होता है वो change in internal energy plus work done के बराबर होता है। ये है हमारा simple second law of thermodynamics, first law of thermodynamics. अब फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics से हमें हमें क्या ज़रूरतें पूरी नहीं होती जिसकी वजह से हमें सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics की ज़रूरत पड़ी है। फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics में हमें सबसे पहली बात तो है कि ये डायरेक्शन ऑफ एनर्जी फ्लो का ट्रांसफ़र का बिल्कुल आइडिया नहीं होता है, मतलब किस डायरेक्शन से किस डायरेक्शन की तरफ एनर्जी फ्लो हो रही है इसका हमें बिल्कुल आइडिया नहीं होता है। और सेकंड होता है स्पॉन्टेनिटी, कितना स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, मतलब प्रोसेस कितनी तेज़ी से होगा, किस स्पीड से हो रहा है, ये हमें बिल्कुल पता नहीं लगता है फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics से। तो अगर हमें इन दो बातों का पता करना है कि किस डायरेक्शन में एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है और कितना स्पॉन्टेनियस है प्रोसेस, तो हमें ज़रूरत पड़ती है सेकेंड लॉ ऑफ thermodynamics की। इसके अलावा एक और आ, बा, आ, कुछ और बातें जो एक्सपेरिमेंट से निकल के पता चली है हमें, वो है कि वर्क जो है वो एक हाई ग्रेड एनर्जी होती है और हीट जो है वो एक लो ग्रेड एनर्जी होती है। ऐसा क्यों? क्योंकि दोस्तों हीट जो है वो हमारे पास ईजिली अवेलेबल होता है एटमॉस्फेयर में या कहीं पर भी, और इसलिए इसे हमें कन्वर्ट नहीं करना पड़ता है, बल्कि इस हीट को हम दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, इसलिए ये एक लो ग्रेड एनर्जी होता है।
लेकिन इसके जस्ट ऑपोजिट जो हमारा वर्क होता है डब्ल्यू वर्क को हम मैकेनिकल हीट को मैकेनिकल वर्क में ट्रांसफ़र करते हैं। सो, अगर मैं वर्क अचीव करना चाहता हूँ कुछ तो उसके लिए मुझे हीट को कन्वर्ट करना पड़ेगा वर्क में। तो इसलिए जो वर्क मेरा होता है वो एक हाई ग्रेड एनर्जी होता है। सो, इसलिए और हमेशा thermodynamic के पॉइंट ऑफ़ व्यू से हाई ग्रेड एनर्जी हमारे लिए ज़्यादा यूजफुल होती है as compare to low grade energy. मतलब अगर मैं मान लूँ मेरा कोई प्रोसेस है जिसमें मैं सौ मैं हज़ार हज़ार what heat को लॉस कर रहा हूँ एटमॉस्फेयर में सिस्टम से, लेकिन उसी प्रोसेस में मैं वर्क भी लॉस कर रहा हूँ सौ वॉट का, तो मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, इसे बचाना कि इसे बचाना? अगर क्वांटिटी वाइज देखूँ तो हीट लॉस को बचाना मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, लेकिन नहीं, अगर मेरा जो ये वर्क डन है, अगर मेरा वर्क, मैंने ये वर्क डन किसी 800 डिग्री सेल्सियस प्रोसेस सेल्सियस टेम्परेचर पे ये वर्क डन अचीव किया है, तो ये वर्क डन मेरे लिए ज़्यादा प्रीशियस है एज कंपेयर टू इस हीट से। तो क्वांटिटी वाइज ना जाके मैं जाऊंगा कि किस ग्रेड की एनर्जी मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मुझे ये वर्क डन दोबारा अचीव करने के लिए फिर से सिस्टम का वही टेम्परेचर मेंटेन करना पड़ेगा 800 डिग्री सेल्सियस। इसलिए thermodynamic पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे लिए आ, कौन सी ग्रेड की एनर्जी है ये देखना ज़्यादा यूजफुल है, ना कि उसकी क्वांटिटी। तो जो हमारा वर्क डन होता है वो एक हाई ग्रेड एनर्जी होता है और जो हीट होती है वो एक लो ग्रेड एनर्जी होती है। इसके अलावा एक हाई ग्रेड एनर्जी को हम कंप्लीटली कन्वर्ट कर सकते हैं लो ग्रेड एनर्जी में। मतलब अगर मेरा ये वर्क डन मैंने डब्ल्यू वर्क डन किसी चीज़ पर किया हुआ है तो इससे इस डब्ल्यू वर्क डन से मैं क्यू हीट 100% अचीव कर सकता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं कंप्लीटली इस वर्क को इस हीट में ईजिली कन्वर्ट कर दूंगा। तो एक सिंपल सा फंडा होता है कि मैं हाई ग्रेड एनर्जी को लो ग्रेड एनर्जी में 100% एफिशिएंसी के साथ कन्वर्ट कर दूंगा, लेकिन एक लो ग्रेड एनर्जी को एक हाई ग्रेड एनर्जी में कम 100% एफिशिएंसी के साथ कन्वर्ट नहीं कर पाऊंगा। तो और ये जो बात है ये एक्सपेरिमेंटली प्रूव्ड हुई है, तो इसलिए एक हाई ग्रेड एनर्जी को हम लो ग्रेड एनर्जी में 100% एफिशिएंसी के साथ कन्वर्ट कर सकते हैं, पर एक लो ग्रेड एनर्जी को एक हाई ग्रेड एनर्जी में कन्वर्ट नहीं कर सकते। इसके लिए एक हम बेसिक एग्जांपल समझ सकते हैं दोस्तों कि ये कोई मेरा रूम है या कोई स्पेस है और इसमें मैंने एक हीटर का कॉइल रख दिया है, यहाँ से इलेक्ट्रिक, और ये जो कॉइल है ये वर्क इस पर कॉइल पर एक इलेक्ट्रिकल वर्क डन हो रहा है 100 वॉट का, तो इसलिए ये इस 100 वॉट के वर्क डन को कंप्लीटली कन्वर्ट करेगा हीट में और इस रूम को हीटअप करेगा और इस रूम को हीटअप करेगा। इस तरीके से मेरा जो हाई ग्रेड एनर्जी था कंप्लीटली कन्वर्ट हो गया लो ग्रेड एनर्जी में विदाउट एनी लॉस। लेकिन अब अगर मैं चाहूं कि मैं इस इसी रूम को आ, इस अब अगर मैं चाहूँ कि मैं इस, मैंने इस सिस्टम में कोई हीट दिया है अमाउंट क्यू और इससे, इस Heat engine से मैं कुछ वर्क डन डब्ल्यू करना चाहता हूँ, कुछ इस तरीके से कि मेरा कोई लॉस ना हो तो ये पॉसिबल नहीं है। ये पॉसिबल नहीं है। कुछ ना कुछ लॉस एटमॉस्फेयर में होगा ही, और यही कहता है kelvin -planck statement जो कि हम आगे पढ़ेंगे। तो याद रखने वाली बात बस ये है कि हम हाई ग्रेड एनर्जी को लो ग्रेड एनर्जी में इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं और हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ कन्वर्ट कर सकते हैं, पर एक लो ग्रेड एनर्जी को एक हाई ग्रेड एनर्जी में हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ कन्वर्ट नहीं कर सकते। लास्ट पॉइंट जो हमारा रह जाता है वो रह जाता है कि हीट और वर्क इसलिए कंप्लीटली इंटरचेंजेबल फॉर्म्स नहीं है। मतलब कि 100 परसेंट हीट वर्क में कन्वर्ट नहीं होगी, वर्क बेशक हीट में कन्वर्ट हो जाएगा। Work can be converted into heat, but heat 100 percent can not be converted to work. कुछ ना कुछ लॉस ये करेगा, इंटरनल एनर्जी के फॉर्म में हो, किसी फॉर्म में हो, हीट की फॉर्म में हो, कुछ ना कुछ लॉस इसमें होगा। तो इसलिए वर्क और हीट दोनों ही completely interchangeable form of energy नहीं है। तो ये जो कुछ बातें थी जो कि सेकेंड लॉ ऑफ thermodynamics को पढ़ने के लिए हमें समझनी थी, ये ज़रूरी थी कि हमें thermodynamics का सेकेंड लॉ की ज़रूरत क्यों पड़ी, वर्क और हीट में क्या डिफरेंस है, क्यों वर्क हाई ग्रेड एनर्जी, क्यों हीट लो ग्रेड एनर्जी है। इसके बाद हम चलते हैं आगे। हमारे सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics का सबसे पहला टॉपिक आता है Heat engine. सबसे पहले मैं बताता हूँ एक Heat engine होता क्या है। अगर मैं एक थर्मल पावर प्लांट में काम कर रहा हूँ तो जो मेरा थर्मल पावर प्लांट है वो को, उसमें क्या हो रहा है, मैं जैसे मेरा कोल पावर प्लांट है उसमें मैं कोल को जला के एक क्यू हीट जनरेट कर रहा हूँ और उस क्यू हीट से एक डब्ल्यू वर्क करता हूँ टरबाइन पे और इलेक्ट्रिसिटी बनाता हूँ। मतलब हीट से मैं वर्क जनरेट कर रहा हूँ। सिंपली जो मेरा पावर प्लांट है वो एक thermodynamic Heat engine है। तो हम यहाँ पर सिर्फ Heat engine के वर्किंग प्रिंसिपल के बारे में पढ़ेंगे और ज़्यादा डीपली नहीं जाएँगे। तो Heat engine क्या होता है? Heat engine is a power producing device which takes heat and from a hot reservoir T2 and passing the rest heat to Q T, uh, Q1 to cold reservoir T1 and produce work. मतलब कि जो मेरा uh, एक Heat engine है वो क्या करता है, इसने एक high temperature reservoir, high temperature thermal reservoir जिसका टेम्परेचर T2 था, उससे हीट Q2 receive किया और हीट Q2 receive करने के बाद इसने उस आ, एक वर्क डन, इस, इसका जो टरबाइन था मेरा Heat engine का या जो भी कंपोनेंट था उसने एक डब्ल्यू ई वर्क डन किया और जो rest of heat Q1 थी वो T1 temperature पे जो कि कोल्ड रिजर्वायर था उसको पास कर दिया। यहाँ पर T2 hot reservoir था और T1 cold reservoir था, तो इसलिए temperature T2 is greater than T1 था। और क्योंकि टोटल Q1 heat निकाला था तो इसलिए Q2 is greater than Q1 हुआ। अब इस जो thermodynamic Heat engine है उसकी जो परफॉर्मेंस होती है उसे हम एफिशिएंसी के टर्म्स में मेजर करते हैं। और एफिशिएंसी के दो दो फॉर्मूले आप लोगों ने पढ़े होंगे। एक तो होता है one minus T two upon T one और एक होता है वन माइनस सॉरी यहाँ पर ये फॉर्मूला गलत है थोड़ा, ये होगा one minus T one upon T two, क्योंकि यहाँ पर मैंने T one is less than T two लिया हुआ है। तो एफिशिएंसी के दो फॉर्मूले होते हैं, एक तो one minus T one upon T two temperature की फॉर्म में, दूसरा फॉर्मूला होता है one minus Q one upon Q two heat की फॉर्म में। ये दोनों ही फॉर्मूले आप लोगों ने पढ़े होंगे और ये कैसे आएँगे ये हम आगे के लेक्चर में सॉल्व करेंगे कि हम ये डेरिवेशन कैसे ड्राइव करें। तो एफिशिएंसी का ये जो फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला हमेशा हम रिवर्सिबल, तो आ, हमने thermodynamic एफिशिएंसी के दो फॉर्मूले पढ़े थे। एक तो था टेम्परेचर की टर्म्स में जो कि था one minus T one upon T two, यहाँ पर T one is less than है टी टू से, इसलिए मैंने T one upon T two लिखा हुआ है। टेम्परेचर टी वन है कोल्ड रिजर्वर का और टी टू है हॉट रिजर्वर का। तो एक तो टेम्परेचर की टर्म्स में one minus T one upon T two, दूसरा हीट की फॉर्म में है one minus Q one upon Q two. दोनों का यूज कैसे करना है तो आगे के लेक्चर्स के लिए मैं आपको बता दूँ कि जो टेम्परेचर वाला फॉर्मूला होता है one minus T one upon T two, ये हमेशा एक रिवर्सिबल Heat engine के लिए यूज किया जाता है, जहां पर यह माना जाता है कि जो मेरा प्रोसेस है वो रिवर्सिबल है। लेकिन अगर प्रोसेस इरिवर्सिबल इन नेचर होता है, जो कि मोस्ट कॉमनली क्वेश्चंस में, मोस्ट कॉमनली कॉमनली एग्जांपल्स में दिया जाता है, वहां पर हम वन माइनस मतलब जो एफिशिएंसी निकालते हैं वो हीट के फॉर्मूला पुटअप करके निकालते हैं। तो आ, जो आ, मेरी एक Heat engine की परफॉर्मेंस है वो मैं निकालता हूँ उसकी एफिशिएंसी से। एफिशिएंसी कैसे निकालेंगे तो उसके लिए एफिशिएंसी का फॉर्मूला होता है efficiency is equal to work done by the heat engine divide by heat input. तो कितना वर्क डन मेरे टरबाइन ने, मेरे Heat engine ने किया था, वो किया था Q one Q two minus Q one. तो जब मैं Q two minus Q one यहाँ रखूंगा तो मेरा जो फाइनल फॉर्मूला आ जाएगा वो आ जाएगा one minus Q one upon Q two. तो इस तरीके से जो एफिशिएंसी है मेरी Heat engine की वो निकाल लेंगे। और thus I can measure the performance of my heat engine कि ये कितना एफिशिएंट है, कहीं मेरी एनर्जी ज़्यादा एक्सेस तो यूज़ नहीं कर रहा है, कहीं मेरी एनर्जी वेस्टेज तो नहीं हो रही है, क्या मुझे नेसेसरी आउटपुट दे रहा है। तो इस तरीके से मैं Heat engine की एफिशिएंसी मेजर कर, कर सकता हूँ। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात दोस्तों बस इतनी है कि एक Heat engine का यूज़ हम सिर्फ वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइस के रूप में करते हैं। यहाँ पर वर्क प्रोड्यूस किया जाता है, हीट का यूज़ करके हम वर्क प्रोड्यूस करते हैं। So it is a work producing device बस। इसके बाद अगली thermodynamic मशीन की तरफ चलते हैं जो कि है मेरा रेफ्रिजरेटर रेफ्रिजरेटर पर उससे पहले हम पढ़ेंगे Heat engine से रिलेटेड एक second law of thermodynamics Kelvin Planck statement. इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो मेरा सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics है, इसमें दो स्टेटमेंट हैं। एक तो है Heat engine से रिलेटेड जो कि है kelvin -planck statement, और दूसरा है रेफ्रिजरेटर और हीट पंप से रिलेटेड जो कि है क्लॉजियस क्लैम्प्रन स्टेटमेंट। तो जो हमारा सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics है वो ज़्यादा कुछ नहीं, बस यही दो स्टेटमेंट हमारा सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics है। ये दोनों स्टेटमेंट क्या कहते हैं ये हम अब पढ़ेंगे। तो जो kelvin -planck statement है ये हमारे Heat engine से रिलेटेड है। यहाँ पर मैंने एक Heat engine दिखाया हुआ है, आ, इसे मेरे पिछले वाले Heat engine से इससे बिल्कुल कंपेयर मत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने Heat engine में और यहाँ पर दोनों में अलग अलग है। तो ये जो मेरा Heat engine है इसमें एक T1 जो है यहाँ पर ये एक हॉट रिजर्वायर है और T2 जो है वो कोल्ड रिजर्वायर है। तो यहाँ पर आ, मेरा जो Heat engine है ये एक हीट Q1 ले रहा है हॉट रिजर्वायर से जिसका टेम्परेचर T1 है, और ये Q2 heat cold reservoir को दे रहा है जिसका टेम्परेचर T2 है, और इसने एक नेट वर्क डन किया है, नेट वर्क डन किया है। ये तो मेरा Heat engine था। kelvin -planck statement क्या कहता है? kelvin -planck statement कहता है in a heat engine cycle एक it is impossible for a heat engine to produce work only while exchanging heat with the single thermal reservoir. मतलब कि अगर मैं चाहूँ कि यहाँ पर मुझे पता है ये जो मेरा Q2 है ये कुछ नहीं है मेरे लिए, लॉस है, और अगर मैं चाहूँ मेरा Heat engine इस लॉस को करे ही ना, यहाँ पर देखिए कोई लॉस ना हो, मैंने जितना Q1 heat extract किया था हॉट थर्मल रिजर्वायर से उसे मैं डब्ल्यू नेट में कन्वर्ट कर दूं, ऐसा हो जाए, ऐसा इम्पॉसिबल है। kelvin -planck statement कहता है कि दुनिया में ऐसा कोई भी Heat engine नहीं है जो जितनी हीट ले रहा है उस पूरी हीट को कन्वर्ट कर दे वर्क डन में आ, बिना किसी हीट लॉस के। यही कहता है मेरा kelvin -planck statement. अब kelvin -planck statement पे जाने से पहले मैं आपको फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics याद दिलाता हूँ, जिसमें क्या था कि फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics में हमने perpetual motion of first kind, PMM of first kind पढ़ा था, और पीएमएम ऑफ फर्स्ट काइंड के हिसाब से दुनिया में ऐसी कोई भी मशीन नहीं जो सिर्फ हीट ले और उसे कंप्लीटली पूरी हीट को वर्क डन कर दे। यही था हमारा perpetual motion of first kind, जो कि हमने फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics में पढ़ा था। क्या ये मेरा पीपीएम फर्स्ट काइंड की तरह नहीं लग रहा है कि kelvin -planck statement कह रहा है कि मैंने हीट Q1 लिया और इस पूरी हीट Q1 को W net मतलब वर्क डन में कन्वर्ट कर दिया बिना किसी हीट लॉस के। तो ऐसी मशीन्स जो कि पी अगर मेरे दुनिया में कोई ऐसा Heat engine है जिसमें जो हीट एक्सट्रैक्ट किया गया है high thermal high temperature reservoir से, वो पूरी तरीके से नेट वर्क डन में कन्वर्ट कर दिया जाए, ऐसी मशीन्स को हम कहते हैं perpetual motion of second kind. और पीपीएम ऑफ फर्स्ट काइंड और सेकंड काइंड दोनों ही इम्पॉसिबल हैं, क्योंकि दोनों ही एक हाइपोथेटिकल मशीन्स हैं। दुनिया में ऐसी कोई मशीन नहीं है जिसकी एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट हो, जिसकी एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट हो। तो मेरा kelvin -planck statement क्या कहता है कि इस दुनिया में कोई भी ऐसी, ऐसा Heat engine नहीं है जो कि जितना हीट उसने लिया था हाई टेम्परेचर रिजर्वायर से, उस पूरी हीट को कन्वर्ट कर दे नेट वर्क डन में बिना किसी हीट लॉस के। और इसे ही कहा जाता है perpetual motion machines of second kind which are impossible. तो इसलिए किसी भी, अगर कोई इंसान आपको बोलता है कि इस Heat engine की एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट है, इसका मतलब वो प्रोसेस पॉसिबल है, है ही नहीं। मतलब ऐसी कोई, ऐसा कोई Heat engine इस दुनिया में है ही नहीं जिसकी हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी हमें मिले। हर Heat engine की एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट से कम ही होती है। बल्कि नोट करने वाली बात दोस्तों ये है कि इस, आ, जो thermodynamics के टर्म्स में जो सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी होती है वो एक कार्नोट साइकिल की होती है, एक आइडियल साइकिल। और बाकी Heat engines को हम कार्नोट Heat engine से ही कंपेयर करते हैं। तो अगर मुझे कभी भी किसी मेरे बनाए हुए Heat engine को कंपेयर करना है उसकी परफॉर्मेंस, तो वो मैं हमेशा कार्नोट, Heat engine से कंपेयर करूंगा, क्योंकि इसकी, इसी कार्नोट साइकिल की एफिशिएंसी मैक्सिमम होती है, जो कि हम आगे पढ़ेंगे। तो kelvin state, kelvin -planck statement कहता है कि एक Heat engine, ऐसा कोई Heat engine नहीं है जिसमें से जो कि जितनी हीट इसने हाई थर्म टेम्परेचर रिजर्वर से लिया उसे वर्क डन में कन्वर्ट करते बिना किसी हीट लॉस के। सिंपल। इसके बाद हम पढ़ते हैं significance of kelvin -planck statement कि एक kelvin -planck statement और सेकंड लॉ का सिग्निफिकेंस क्या है। मतलब अभी मैंने आपको स्टेटमेंट तो बताया, पर अगर डेली लाइफ में उसे आप अपने चारों तरफ देखो तो कहाँ ऑब्जर्व करोगे। कुछ देर के लिए मैं मान लेता हूँ कि हमारा जो सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics है वो ट्रू नहीं है, कि मतलब इस दुनिया में ऐसा पॉसिबल है कि मैं जितनी हीट लूँ उसे वर्क डन में कन्वर्ट कर दूँ, मैं ऐसा मान लेता हूँ कुछ देर के लिए। अगर ऐसा है तो पावर प्लांट जो जिनमें मुझे कोयला देना पड़ता है, पावर प्लांट जिसमें मैं कोल पहले डालता हूँ, उससे हीट जनरेट करता हूँ और उस हीट जनरेशन से मैं वर्क डन करता हूँ टरबाइन पे, और टरबाइन से फिर टरबाइन का शाफ्ट जब रोटेट करता है तो वो इलेक्ट्रिसिटी बनाता है। सिंपल। पावर प्लांट में मैं पहले उसे हीट देता हूँ, हीट से फिर डब्ल्यू वर्क डन टरबाइन पर होता है और टरबाइन से फिर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है। मेरा इतना बड़ा प्रोसेस मैं पावर, पावर, पावर प्लांट में करता हूँ। अगर मेरा first law, second law of thermodynamics गलत है तो मुझे कोल की ज़रूरत नहीं है, मैं सराउंडिंग की हीट से ही सराउंडिंग की हीट को टरबाइन पे दूंगा और टरबाइन से फिर चलाऊंगा, टरबाइन से फिर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करूंगा। सिंपल, कोई कोयले की ज़रूरत नहीं मुझे अगर मेरा सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics सही है तो।
क्योंकि मेरा सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics सही है, इसीलिए मुझे पावर प्लांट में एक कोल की ज़रूरत होती है जिससे मैं हाई टेम्परेचर अचीव कर सकूँ, जिससे मैं हीट क्यू बना सकूँ which is necessary to generate steam और उसके बाद इस हीट क्यू को जो स्टीम है उसे मैं एक्सपेंड करा सकूँ टरबाइन पर, जिससे कि डब्लू वर्क हो और बाद में उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो। इतना बड़ा प्रोसेस मुझे करना पड़ता है। वो सिर्फ इसी वजह से क्योंकि मेरा सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics मतलब kelvin -planck statement सही है कि हम पूरी हीट लेके उससे पूरा वर्क डन नहीं कर सकते। इसके अलावा एक और एग्जांपल लेते हैं कि अगर एक बार और मान ले कि मेरा kelvin -planck statement गलत है कि मैं जितनी हीट लेकर जितनी हीट मैंने इनपुट दिया उससे उतना ही वर्क आउटपुट कर सकता हूँ। मैं फिर मान लेता हूँ एक बार कि ये स्टेटमेंट सही है कि मैंने जितना हीट इनपुट दिया उतना ही वर्क आउटपुट मैं निकाल सकता हूँ। तो इस तरीके से जो शिप ओशियन में चलते हैं वो सिर्फ ओशियनिक एनर्जी का यूज़ करके ही ओशियन में सर्वाइव कर सकते हैं। उन्हें भी किसी तरीके के फ्यूल की कोई ज़रूरत नहीं है, किसी डीजल की ज़रूरत नहीं है, किसी न्यूक्लियर फ्यूल की ज़रूरत नहीं है, उनके इंजन को किसी फ्यूल की ज़रूरत नहीं है। वो ओशियन से हीट एक्सट्रैक्ट करेंगे और सेम हीट से इंजन को रन कराएँगे, अपने शिप को रन कराएँगे। क्या ऐसा पॉसिबल है? ये भी इस दुनिया में पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि अगेन kelvin -planck statement बिल्कुल सही है कि हमने जितना भी हीट लिया था उसे वर्क में कन्वर्ट पूरी तरीके से नहीं कर सकते हैं। अगर मैं ऊपर वाली दोनों एग्जाम्पल्स को कि पावर प्लांट और शिप को दोनों को ध्यान से देखूँ तो दोनों में ही फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics का कोई वॉयलेशन नहीं है। First law of thermodynamics simply कहता था कि जो साइक्लिक प्रोसेस में हीट चेंज होगा वो साइक्लिक प्रोसेस के वर्क डन के इक्वल होगा। और यहाँ पर पावर प्लांट में जब मैंने आपको बोला था कि मैंने सराउंडिंग से हीट लूँगा और उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करूँगा, तो सराउंडिंग से अगर मैं क्यू हीट लूँगा तो उससे डब्ल्यू वर्क डन करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर लूँगा। So according to first law of thermodynamics मेरा ये करेक्ट है। और फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के हिसाब से शिप भी, शिप वाला केस भी करेक्ट है, क्योंकि यहाँ पर भी मैं ओशियन से क्यू हीट लूँगा और इंजन से डब्ल्यू वर्क करके मेरे शिप को चलाता रहूँगा। लेकिन दोनों ही केस में फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics मेरा अप्लाई हो रहा था, फिर भी kelvin -planck statement apply नहीं हो रहा था, इसीलिए ये दोनों ही केस एक्चुअल में इम्पॉसिबल है। तो ये फिजिकल सिग्निफिकेंस है kelvin -planck statement और सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics का हमारा डेली लाइफ में, जिसे हमें समझना बहुत ज़रूरी होता है। क्योंकि कई बार दोस्तों हम फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics और सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics को सिर्फ पढ़ के भूल जाते हैं और एक्चुअल में ये हमारे चारों तरफ अप्लाई होते रहते हैं, बट हमें समझ नहीं आते। जिस तरीके से P P M, P M M of first kind, first law of thermodynamics को वायलेट करते हैं, उसी तरीके से P M M of second kind second law of thermodynamics को वायलेट करते हैं। इसीलिए हमने P M M of first kind और सेकंड काइंड अलग अलग पढ़ा। दोनों का ही काम क्या था, P M M of first kind और P M M of second kind दोनों ही इम्पॉसिबल मशीन है।
ये दोनों ही आइडियल और इम्पॉसिबल मशीन्स हैं और दोनों का कोई फ्यूचर एग्जिस्ट नहीं करता है। बट दोनों अलग अलग हमने इसीलिए पढ़ी क्योंकि ये machine first law of thermodynamics को वायलेट करती है तो ये machine second law of thermodynamics को वायलेट करती है। तो टू कंक्लूड कि हमारा सेकंड लॉ ऑफ़ thermodynamics क्या कहता है? टू कंक्लूड कि सेकंड लॉ ऑफ़ thermodynamics क्या कहता है तो वो हमारा सेकंड लॉ ऑफ़ thermodynamics कहता है कि utilising energy in a specific way. अगर मेरा फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ thermodynamics कहता है कि possibility of creating and destroying energy, अगर मेरा फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ thermodynamics कहता है कि energy can neither be created nor be destroyed, तो मेरा सेकंड लॉ ऑफ़ एनर्जी कहता है, सेकंड लॉ ऑफ़ thermodynamics कहता है कि जो एनर्जी मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ वो एक स्पेसिफिक वे में कन्वर्ट होगी। ऐसा नहीं है कि मैंने, मुझे ये तो पता है फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ thermodynamics के कि मुझे एक फॉर्म ऑफ़ एनर्जी को दूसरी में कन्वर्ट करना है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि पूरी एनर्जी कन्वर्ट हो जाएगी इसमें, नहीं, ये एक स्पेसिफिक वे में कन्वर्ट होगी which is always which is always less than the heat input. Second law of thermodynamics कहता है कि जो एनर्जी कन्वर्जन होगा वो एक स्पेसिफिक वे में होगा which can not violate the law of nature. आज के लेक्चर में दोस्तों बस हम kelvin -planck statement तक ही पढ़ेंगे, क्योंकि बाकी के पॉइंट्स को समझाने के लिए काफ़ी टाइम चाहिए और उससे मेरा वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो अगले टॉपिक्स मेरे अगले वीडियो में मिलेंगे आपको, और उम्मीद करता हूँ मेरे इस वीडियो में आपको जो बातें मैंने बताई वो समझ आई होंगी। kelvin -planck statement और सेकेंड लॉ ऑफ़ thermodynamics का फिजिकल मीनिंग समझ आया होगा, हमारी डेली लाइफ में क्या होता है। तो सब्सक्राइब करना ना करना आपकी मर्जी, again I am not forcing anyone. So अगर कुछ कंटेंट इसमें पसंद ना आए तो प्लीज़ नोटिफाई मी। एंड जय हिंद, जय भारत।